सो हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस नई वीडियो में, जिसमें कि हम Unit-6 यानी कि PL/SQL के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाले हैं। इससे पहले हमने Unit-5 तक सारे यूनिट के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे कवर कर लिए हैं। अगर आपने उन सब वीडियो को नहीं देखा है तो इससे पहले आप उन सारे वीडियो को देख लीजिए। इस यूनिट में हम लोग कवर करने वाले हैं PL/SQL का इंट्रोडक्शन, इसके data types, operators, function, control flow statement, processor और ट्रांजैक्शन का मीन्स क्या होता है, ट्रिगर्स एंड लास्ट टॉपिक है हमारा कर्सर। तो चलिए देख लेते हैं इनका डिटेल वाइज कि इंट्रोडक्शन पहले समझ लेते हैं कि PL/SQL है क्या, इसके डेटा टाइप्स क्या क्या है। PL/SQL की बात करें तो PL/SQL का फुल फॉर्म होता है प्रोसीजर लैंग्वेज एंड SQL का फुल फॉर्म होता है स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। इसके इंट्रोडक्शन की बात करें तो, तो PL/SQL जो होता है हमारा स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज का एक एक्सटेंशन होता है। ठीक है, एक्सटेंशन का मतलब आपको पता होगा, जो किसी फाइल का अपना एक एक्सटेंशन होता है, dot M P three, dot M P four, जैसे कुछ म्यूजिक का हो गया, ये डॉट इमेज हो गया, इमेज जो भी हमारी फोटोज होती है उनका एक्सटेंशन हो जाता है। अब सॉफ्टवेयर की किसी बात करें तो डॉट ई एक्स ई फाइल हो जाती है, सॉफ्टवेयर कहलाती है। तो ये सब जो भी डॉट के बाद वाला नाम रहता है, ये हमारा क्या एक्सटेंशन होता है, जो किस फॉर्मेट को बताता है कि किस टाइप की ये फाइल है। तो वही हमारा कि PL/SQL जो होता है स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज का एक एक्सटेंशन होता है जो ओरेकल में उपयोग किया जाता है। ओरेकल की जो ओरेकल क्या होता है, ये जो database मैनेज किया जाता है, तो database को मैनेजमेंट करने के लिए, मैनेज करने के लिए ये हमारा एक सॉफ्टवेयर होता है और ओरेकल। ऐसे ही हमारा जैम भी होता है, SQL, ये सब हमारे क्या database को मैनेज करने के लिए कोई ना कोई एक सॉफ्टवेयर है। ठीक है, अब SQL के विपरीत PL/SQL प्रोग्रामर को एक प्रोसीजरल फॉर्मेट में कोड लिखने के लिए अनुमति देता है। मतलब जो भी हमारा प्रोग्रामर होगा उसे जो PL/SQL होता है वो क्या करता है, प्रोसीजरल फॉर्मेट में कोड लिखने के लिए अनुमति भी देता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट हमारा इसमें क्या है कि यह पावरफुल SQL क्वेरी बनाने के लिए प्रोसीजरल लैंग्वेज की SQL के साथ SQL के डेटा पावर को जोड़ती है। तो ये भी इसका एक मुख्य कारण है। अगर जो हमारा प्रोसीजर का मतलब समझते हैं कि प्रोसीजर क्या होता है, तो प्रोसीजर एक स्टोर्ड प्रोग्राम होता है जिसमें से हम पैरामीटर पास कर सकते हैं। प्रोसीजर्स का प्रयोग एक स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए किया जाता है। यह दूसरे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के प्रोसीजर की तरह ही सिमिलर होता है। तो ये था हमारा प्रोसीजर और PL/SQL को ध्यान में रखना है, ये क्या हमारा एक एक्सटेंशन होता है। ठीक है, अब अगर आर्किटेक्चर की बात करें PL/SQL के, तो PL/SQL का आर्किटेक्चर तीन प्रकार का होता है। पहला है PL/SQL ब्लॉक, दूसरा है PL/SQL इंजन एंड तीसरा है हमारा database सर्वर। तो PL/SQL ब्लॉक की बात करें तो यह वह कंपोनेंट है जिसमें रियल PL/SQL कोड होता है, मतलब जिसमें कोडिंग की जाती है जिस ब्लॉक में, वो हमारा क्या होता है PL/SQL ब्लॉक।
इसमें कोड को लॉजिकल रूप से डिवाइड करने के लिए अलग-अलग ब्लॉक होते हैं। इसमें एसक्यूएल इंस्ट्रक्शन भी हैं जो database सर्वर के साथ इंटरेक्ट करता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट इसमें हमारा PL/SQL इकाइयों को भी PL/SQL ब्लॉक के रूप में माना जाता है और यह आर्किटेक्चर का फर्स्ट स्टेप है जो प्राइमरी इनपुट के रूप में कार्य करता है। तो आपको PL/SQL में सिर्फ यही ध्यान रखना है कि इसमें जो हो, क्या होता है कि रियल PL/SQL कोड होता है, मतलब जहाँ पे कोडिंग की जाती है वो PL/SQL के ब्लॉक के अंतर्गत ही आता है। और इसमें क्या होता है, जो कोड होता है कोड को लॉजिकल रूप से डिवाइड करने के लिए अलग-अलग ब्लॉक होते हैं। तो ये मोर देन दो पॉइंट भी सफिशिएंट है समझने के लिए कि PL/SQL ब्लॉक के अंतर्गत क्या होता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा PL/SQL इंजन। इसके अंतर्गत क्या होता है कि PL/SQL इंजन वह कंपोनेंट है जहां कोड की एक्चुअली प्रोसेसिंग होती है। मतलब हमारा कोडिंग, अब हम कोडिंग प्रक्रिया हमारी कंप्लीट हो गई, हमने कोडिंग कर दिया है, अब इसके बाद कुछ ना कुछ प्रोसेसिंग होगी। तो जो हमारी प्रोसेसिंग होगी कहाँ पे होगी, PL/SQL के इंजन के अंदर। ठीक है, तो PL/SQL इंजन इनपुट में PL/SQL इकाइयों और SQL भाग को, SQL पार्ट को अलग करता है और क्या करता है, SQL का हिस्सा database सर्वर को भेजा जाता है जहां database के साथ वास्तविक इंटरेक्शन होता है। तो SQL का जो भी हिस्सा होगा वो database का सर्वर जो होगा वहाँ भेजा जाता है जहाँ database के साथ वास्तविक इंटरेक्शन होता है। database मतलब जहाँ पे आपका डेटा स्टोर है। इसे database सर्वर और एप्लीकेशन सर्वर दोनों में इस्टेब्लिश मतलब स्थापित किया जा सकता है। किसे, PL/SQL इंजन को। तो ये जो दो से तीन पॉइंट थे इसके, तो इन्हें आपको ध्यान में रखना है PL/SQL के अंतर्गत। नेक्स्ट हमारा database सर्वर जो कि थर्ड टाइप का आर्किटेक्चर है। तो इसके अंतर्गत क्या होता है कि जो PL/SQL यूनिट का सबसे महत्वपूर्ण घटक है जो डेटा को स्टोर करता है। ठीक है, ये है server. PL/SQL engine database server से बातचीत करने के लिए PL/SQL इकाइयों से SQL का उपयोग करता है। मतलब SQL के अंतर्गत कुछ ना कुछ अपनी एक क्वेरी होती है, जो भी कुछ काम करवाना होता है तो SQL का यूज करके ही बातचीत करने के लिए SQL का यूज करता है SQL इंजन। ठीक है, किससे बात करने के लिए, database सर्वर से। अब SQL के कुछ ना कुछ डेटा टाइप भी होंगे। SQL data type, तो SQL डेटा टाइप के अंतर्गत क्या होता है, जो हमारा डेटा है उसका कुछ ना कुछ टाइप होता है अपना, कि इंट टाइप का डेटा है, कि कैर टाइप का डेटा है, या फ्लोट, डबल, ETC। तो समझ लेते हैं इसके अंतर्गत पॉइंट क्या है कि SQL में अलग-अलग प्रकार के डेटा टाइप्स होते हैं, जैसे कि numeric, character, binary, date and time जैसे डेटा टाइप्स होते हैं। ठीक है, यही था इसमें, इसके अंतर्गत जितने भी हमारा डेटा है उसका कुछ ना कुछ टाइप होगा, चाहे वो न्यूमेरिक हो या कैरेक्टर के फॉर्म में हो, बाइनरी के फॉर्म में हो, या फिर और भी अदर हो सकते हैं।
नेक्स्ट इसी में पॉइंट है हमारा, यदि आपको किसी टेबल्स को क्रिएट करना है तो पहले आपको डेटा टाइप के बारे में समझ लेना चाहिए। मान लो कि अगर आप डेटा database में एंट्री ले रहे हैं, आप database में कुछ काम करना चाह रहे हैं, तो इससे पहले आपको डेटा टाइप के बारे में जानना अति महत्वपूर्ण है। उसके बाद ही कोई ना कोई टेबल आप क्रिएट करें तो बेहतर होगा। ठीक है, अब और इसमें बताया जा रहा है कि टेबल्स क्रिएट करते समय डेटा टाइप का बहुत बड़ा रोल होता है। डेटा टाइप्स आप फील्ड या कॉलम पर अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी टेबल में हर डेटा टाइप का एक डिफरेंट तरह की वैल्यू को स्टोर करने में मदद करता है। तो जो भी हमारे जितने भी टेबल बनाओगे तो उसमें जो भी डेटा टाइप होगा वो डिफरेंट तरह की अलग-अलग तरह की वैल्यू स्टोर करने में मदद करेगा। मतलब जो भी हमारा डेटा होगा उसका सबका अलग-अलग टाइप का डेटा टाइप भी होगा। मान लो कोई पॉइंट वाली वैल्यू है तो फ्लोट में जाएंगी, इंट वाली वैल्यू है इंट वाली तो इंटीजर में जाएंगे, मतलब नॉन पॉइंटेबल वैल्यू, और कैरेक्टर टाइप की वैल्यू है तो कैर में जाएंगी। इस तरह के और भी बहुत कुछ डेटा टाइप में आ सकता है। और इसमें क्या होता है कि इसमें किस कॉलम में किस तरह की वैल्यू स्टोर होंगी ये डिफाइन करने के लिए ही डेटा टाइप को यूज किया जाता है। हर कॉलम के लिए डेटा टाइप टेबल क्रिएट करते समय ही डिफाइन किया जाता है। मतलब जब भी आप टेबल क्रिएट करेंगे तो उससे पहले ही डेटा टाइप को हमें सिलेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, एसक्यूएल में डेटा टाइप के कुछ टाइप्स हैं, उन्हें समझ लेते हैं कितने टाइप के डेटा टाइप हैं। अगर आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कोई ना कोई पढ़े होंगे तो उसमें भी आप डेटा टाइप के नाम से परिचित होंगे, कुछ नई बात नहीं है अगर आप इससे पहले कोई ना कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़े होंगे तो। अगर इसके टाइप की बात करें तो पहला टाइप है हमारा न्यूमेरिक डेटा टाइप। इसके अंतर्गत क्या होता है कि यह डेटा टाइप न्यूमेरिक वैल्यू को स्टोर करने के लिए यूज किए जाते हैं, इंटीजर वैल्यू को रिप्रेजेंट करते हैं। न्यूमेरिक टाइप को चार कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, जो कि हम आगे टेबल में समझ लेते हैं, जिससे बेहतर समझ में आएगा हमें। इस टेबल में आप देख रहे होंगे कि एक जो हमारा कॉलम है, पहले कॉलम में है डेटा टाइप, सेकंड है सिंटैक्स एंड नेक्स्ट है हमारा रेंज। तो डेटा टाइप के अंतर्गत कौन-कौन से हमारे डेटा टाइप हैं? Integer, small integer, big integer, tiny integer, bit, numeric, decimal. इसका सिंटैक्स अगर जो भी हम रिप्रेजेंट करेंगे कोडिंग में तो कैसे इसे रिप्रेजेंट करेंगे? इंटीजर को इंट के फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे, स्मॉल इंटीजर को स्मॉल इंट के फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे, बिग इंटीजर को बिग इंट, ऐसे ही tiny integer, tiny int, bit को बिट, न्यूमेरिक, न्यूमेरिक, डेसिमल का डेसिमल ही होगा। अब इनका कुछ अपनी रेंज हो गई कि किस कहाँ से लेकर कहाँ तक ये वैल्यू स्टोर कर पाएंगे मेमोरी पे, तो उनकी इस साइड पे रेंज दी है। ये आपको रेंज याद नहीं करनी है बल्कि फाइंड करनी है। तो फाइंड करने का एक अपना एक फार्मूला होता है जो कि मैं उम्मीद करता हूँ आपको मालूम होगा, नहीं मालूम है तो आप कमेंट में बता देना, उसका मैं वीडियो अलग से बना दूंगा। तो इस तरह से अगर आपको एसक्यूएल के अंतर्गत डेटा टाइप पूछा जाता है तो डेटा टाइप की आपको टाइप बताना है और उस अलग-अलग टाइप को डिफाइन करना है और उनके नीचे जस्ट उनकी एक टेबल क्रिएट कर देनी है। जैसे कि ये वाली टेबल थी जिसके बारे में भी हम पढ़े, न्यूमेरिक डेटा टाइप की।
ठीक है, नेक्स्ट हम समझ लेते हैं कि नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है हमारा कैरेक्टर डेटा टाइप। इसके अंतर्गत क्या होता है कि character string data type alpha numeric value, number और कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं। कैरेक्टर स्ट्रिंग एक बहुत ही वैल्यूएबल डेटा टाइप है, बहुत सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में इसे यूज किया जाता है या, या यूज करती है। इससे कई सारी प्रोग्राम, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं जो कैरेक्टर डेटा टाइप का यूज करती हैं। अब इसमें भी एक टेबल बनी हुई है जिसमें डेटा टाइप एक साइड में है, लेफ्ट साइड में, और बीच में है सिंटैक्स एंड लास्ट में है रेंज। तो डेटा टाइप के अंतर्गत जो कैरेक्टर से रिलेटेड डेटा टाइप जितने थे वो आ जाएंगे और उनका कैसे कोडिंग में रिप्रेजेंट करते हैं वो इसका सिंटैक्स है। और रेंज इनकी क्या है, मेमोरी पे किस तरह कितनी वैल्यू तक रेंज में स्टोर करेगी वो इसकी होती है रेंज। ठीक है, तो डेटा टाइप की अगर इसकी बात करें तो इसमें character string, character string, unique code character string, ऐसे ही हमारे character string, unique code character string, इस तरह से आ जाते हैं डेटा टाइप। इन्हें रिप्रेजेंट करने का तरीका अलग है। कैरेक्टर स्ट्रिंग को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, कैर नाम से, कैर स्ट्रिंग कैरेक्टर स्ट्रिंग द्वारा वेर कैर, ऐसे भी हम इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा बाइनरी डेटा टाइप। इसके अंतर्गत क्या होता है कि बाइनरी वैल्यू बाइट्स की एक सीक्वेंस होती है। ये 8 बिट्स पेयर के रूप में स्टोर होती है। 8 बिट मतलब 1 बाइट। बाइनरी डेटा टाइप्स में आप इमेज, ऑडियो, वीडियो और, और एग्जीक्यूटेबल फाइल्स भी स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि ये सभी बाइनरी फॉर्मेट में होते हैं। MySQL में दो तरह के बाइनरी स्ट्रिंग डेटा टाइप्स होते हैं, आप देख सकते हैं। अब इसमें भी एक टेबल है, data type, syntax and range. तो डेटा टाइप के अंतर्गत binary value, binary value and image, और इनका कुछ सिंटैक्स है, binary value, binary, var binary and image, इनके कुछ अपनी रेंज है, तो रेंज भी आप देख लेना। नेक्स्ट आ जाता है हमारा टेम्पोरल डेटा टाइप। SQL में डेट और टाइम टाइप्स को टेम्पोरल टाइप्स कहते हैं। इस तरह के डेटा टाइप में आप टाइम, ईयर, डेट आदि टेम्पोरल इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकते हैं। टेम्पोरल डेटा टाइप्स कुछ इस तरह के होते हैं जो आपको टेबल में दिख रहे होंगे, शो हो रहे होंगे, जैसे कि इसमें भी कुछ डेटा टाइप है, सिंटैक्स है और उनका कुछ अपना रेंज है। डेटा टाइप की अगर बात करें इसमें तो इंटीजर आ जाता है, स्मॉल इंटीजर आ जाता है, big integer, tiny integer and bit. Same first वाली टेबल जैसा ही हमारा लगभग लगभग, तो आप इसे भी समझ सकते हैं। इसका कुछ सिंटैक्स है जैसे इसे कोडिंग में रिप्रेजेंट करते हैं और इसके कुछ रेंज है। तो इस तरह से आप डेटा टाइप अगर आपसे पूछा जाता है तो डेटा टाइप के बारे में बताएंगे कि डेटा टाइप क्या होता है। डेटा टाइप क्या होता है, किसी भी डेटा का टाइप डिफाइन करता है। अब कितने टाइप के डेटा टाइप होते हैं SQL के अंदर, वो टाइप आपको देखना है और उनके बारे में टेबल की सहायता से ही, मतलब टेबल के साथ साथ ही उसके बारे में लिख देना है। अब SQL में कुछ ऑपरेटर्स भी यूज होते हैं, वो उसके बारे में समझ लेते हैं कि ऑपरेटर्स क्या होते हैं। तो SQL में लॉजिकल एंड मैथमेटिकल ऑपरेशंस करने के लिए हम जिन सिंबल्स का उपयोग करते हैं उनको SQL ऑपरेटर्स कहा जाता है। मतलब जो भी हमें ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो उसके लिए कुछ ना कुछ सिंबल का यूज़ करते हैं। मान लो कि दो नंबरों का हमें सम करना है तो सम करने के लिए दो नंबर हमारे पास आ जाएंगे फोर एंड थ्री। तो फोर एंड थ्री को सम करने के लिए हमें कोई ना कोई सिंबल का यूज़ करेंगे जिससे बोलते हैं प्लस। तो ये यहाँ पे ऑपरेटर की तरह काम करेगा प्लस, और जो हमारे साइड में फोर एंड थ्री ये क्या है, वैल्यू है। तो जो भी एक ऑपरेटर क्या होता है, एक सिंबल होता है जो कि मैथमेटिकल या लॉजिकल ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए यूज किया जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि ऑपरेटर्स क्या होते हैं। ऑपरेटर्स का उपयोग एसक्यूएल स्टेटमेंट में कंडीशंस को डिफाइन करने के लिए किया जाता है। तो ऑपरेटर्स का एक यूज और भी होता है जो कि एसक्यूएल स्टेटमेंट में कंडीशन को डिफाइन किया जाता है। ठीक है, एसक्यूएल में थ्री टाइप के ऑपरेटर्स होते हैं जो कि नीचे हैं, देख लेते हैं कौन कौन से ऑपरेटर होते हैं। पहला है अर्थमेटिक ऑपरेटर्स, दूसरा है कंपैरिजन ऑपरेटर्स, तीसरा है लॉजिकल ऑपरेटर। इनसे पहले एसक्यूएल भी लिखा हुआ है, तो इन्हें आप जब भी ऑपरेटर लिखेंगे इसके अगर एसक्यूएल के अंतर्गत, इस database के अंतर्गत, तो आप उनसे पहले एसक्यूएल अर्थमेटिक ऑपरेटर लगाएंगे, SQL comparison operator and SQL logical operator. तो अगर अर्थमेटिक ऑपरेटर्स की बात करें तो अर्थमेटिक ऑपरेटर के अंतर्गत हमारे पांच ऑपरेटर आते हैं। कौन कौन से? Plus, minus, multiply, divide and mod, जो कि आपके टेबल में भी शो हो रही होगी। तो अगर अर्थ ऑपरेटर के बारे में आप लिखेंगे तो ऑपरेटर के बारे में बताओगे पहले कि ऑपरेटर क्या होते हैं, कितने टाइप के होते हैं, इन्हें डिफाइन करना है, फिर अलग अलग टाइप के उसके टेबल के अकॉर्डिंग कुछ शो ऑफ कर देना है आपको अपने एग्जाम में। नेक्स्ट ऑपरेटर है हमारा एसक्यूएल कंपैरिजन ऑपरेटर। इसके अंतर्गत दो वैल्यू के बीच में कंपेयर किया जाता है कि कौन सी क्या फर्स्ट वाली वैल्यू दूसरे वाले के बराबर है, अगर है तो कुछ ऑपरेशन परफॉर्म हो जाए, अगर नहीं है तो कुछ और ऑपरेशन परफॉर्म हो जाए। क्या फर्स्ट वाली वैल्यू सेकंड वाली वैल्यू से छोटी है, तो ये कुछ ना कुछ कंपैरिजन ही हो रहा है, तो इसे बोलते हैं कंपैरिजन ऑपरेटर। कंपैरिजन ऑपरेटर एक मैथमेटिकल सिंबल है, इसका उपयोग दो वैल्यू को कंपेयर करने के लिए किया जाता है। अब इसके अंतर्गत मल्टीपल ऑपरेटर आते हैं, उन्हें देख लेते हैं कौन सा है। पहला है इक्वल टू ऑपरेटर, दूसरा है greater than, less than, greater than और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू, और लास्ट है हमारा नॉट इक्वल टू। तो ये थे एसक्यूएल कंपैरिजन ऑपरेटर के अंतर्गत ये सारे ऑपरेटर। तो इन्हें आपको ध्यान में रखना है कि एसक्यूएल अर्थमेटिक ऑपरेटर के अंतर्गत कौन से ऑपरेटर आते हैं, कंपैरिजन ऑपरेटर के अंतर्गत कौन से ऑपरेटर आते हैं, मतलब कंफ्यूज नहीं होना और ना ही मिक्स करना है। तो आपको देख लेना है कि कंपैरिजन ऑपरेटर के अंदर दो वैल्यू के बीच कंपेयर किया जाता है, और अर्थमेटिक ऑपरेटर के अंतर्गत जो अभी तक हम पढ़ते आ रहे थे normal symbol plus minus multiply divide and mod, वो आ रहे थे अर्थमेटिक ऑपरेटर के अंतर्गत। नेक्स्ट ऑपरेटर हमारा आ जाता है एसक्यूएल लॉजिकल ऑपरेटर। इसके अंतर्गत क्या होता है कि लॉजिकल ऑपरेटर कुछ कंडीशंस को चेक करता है कि कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है। लॉजिकल ऑपरेटर्स एक या अधिक ट्रू या फॉल्स वैल्यू को कंबाइन करके एक वैल्यू को ट्रू या फॉल्स को रिटर्न कर देता है। ठीक है, अब इसके कुछ टेबल है, टेबल में देख लेंगे तो अगर ए डबल एल And, A N Y, I N, not और बिटवीन। तो ये क्या ऑपरेटर है हमारे एसक्यूएल लॉजिकल ऑपरेटर है। इनका सबका अलग अलग काम है। जैसे आल का, ए डबल एल का काम क्या है कि ए डबल एल उपयोग किसी अन्य वैल्यू सेट में किसी मान से वैल्यू को कंप्रेस करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो इन सब का मीनिंग इनके जस्ट सामने ही दिया हुआ है, आप इन्हें रीड कर लेना, क्योंकि इन सब का अपना एक प्रोग्राम बनेगा, इनका सबका अपना लॉजिक डिफाइन होगा। तो इस तरह हम वीडियो में नहीं समझ सकते हैं जब तक इसकी कोडिंग ना करें। तो यहाँ से आपको केवल रीड ही करना पड़ेगा एग्जाम में कुछ लिखने के लिए। अब आ जाता है हमारा P L S Q L control statement. तो जो प्रोग्रामिंग है, इससे पहले कोई जो बच्चे प्रोग्रामिंग सीखे होंगे, इससे पहले किसी चाहे सी हो, चाहे जावा हो या फिर अदर सी प्लस प्लस हो, तो उसमें ये सब अगर वो कोडिंग किए होंगे थोड़ा बहुत, ये उनके लिए नई चीज़ बिल्कुल भी नहीं होगी। सब इस नाम से पहले से परिचित हैं कि ऑपरेटर क्या होते हैं, डेटा टाइप क्या होते हैं, कंट्रोल स्टेटमेंट क्या है। अब कंट्रोल स्टेटमेंट के अंतर्गत कुछ बहुत सारे टॉपिक आएंगे, जैसे लूप स्टेटमेंट हो गया, कंडीशनल स्टेटमेंट, सिक्वेंशियल, इस तरह के सारे टॉपिक। तो चलिए समझ लेते हैं कि P L S Q L control statement क्या होता है। तो P L S Q L control statement के अंतर्गत क्या होता है, किसी भी स्टेटमेंट को कंट्रोल करना, चाहे कुछ ना कुछ कंडीशन दे के लूप चला करके इस तरह कोई ना कोई स्टेटमेंट पे हम कंट्रोल करेंगे। तो P L S Q L has three categories of control statements. पहले है इसमें कंडीशनल सिलेक्शन स्टेटमेंट, दूसरा है लूप स्टेटमेंट, तीसरा है सीक्वेंशियल कंट्रोल स्टेटमेंट्स। अगर कंडीशनल सिलेक्शन स्टेटमेंट की बात करें तो इसके अंतर्गत क्या होता है कि which program different statement for different data value. तो कंडीशनल सिलेक्शन स्टेटमेंट क्या करता है कि डिफरेंट स्टेटमेंट को रन कराता है डिफरेंट डेटा टाइप वैल्यू के लिए। सेकंड इसी में है the conditional selection statements are if and case. मतलब कंडीशनल सिलेक्शन स्टेटमेंट के अंतर्गत क्या होता है कि इसके अंतर्गत इफ़ वाली जितनी भी कंडीशन होती हैं वो आती हैं। इफ़ केस हो गया, जैसे स्विच केस में आ जाता है, उसमें स्विच में अलग अलग केस बनते हैं, case one, case two, case three, वैसे इफ़ वाली कंडीशन भी बनती है। तो ये सारी चीज़ किसके अंतर्गत आती हैं, सिलेक्शन स्टेटमेंट के अंतर्गत। नेक्स्ट है हमारा लूप स्टेटमेंट। लूप स्टेटमेंट के अंतर्गत क्या होता है, जब हमें ये किसी एक ही वैल्यू को बार बार प्रिंट कराना है तो इसके लिए हम लूप कंडीशन का यूज करते हैं। लूप स्टेटमेंट के अंतर्गत हमारे मल्टीपल लूप्स आते हैं, जैसे while loop, do while loop, for loop, for each loop, इस तरह से। तो इसमें क्या होता है कि which run the same statement with a series of different data values. तो वही इसमें बताया गया कि जब किसी एक वैल्यू को बार बार हमें प्रिंट करवाना हो तो उसके लिए हम लूप का यूज करते हैं। The loop statements are the basic loop, for loop and while loop. ये था हमारा लूप स्टेटमेंट के अंतर्गत। अगर आप थोड़ा बहुत भी कोडिंग किए होंगे तो इनसे परिचित होंगे और इन पर कुछ ना कुछ एग्जाम्पल भी बनाए होंगे। यहाँ पे हम चूँकि थ्योरी पढ़ रहे हैं तो केवल थ्योरी थ्योरी पे ही पूरा फोकस कर रहे हैं, यहाँ पे हम कोडिंग कवर नहीं कर रहे हैं। नहीं तो अगर कोडिंग कवर करेंगे तो ये जो वीडियो है आपकी शॉर्ट वीडियो लॉन्ग वीडियो में कन्वर्ट हो जाएगी और फिर आप आपका इतना जल्दी कवर कर पाना अपना ये चैप्टर संभव नहीं है, कोडिंग ही करते रहेंगे, है ना।
तो चलते हैं नेक्स्ट टाइम आ रहा हूँ। अब आ जाता है हमारा सिक्वेंशियल कंट्रोल स्टेटमेंट। इसके अंतर्गत क्या आता है, गो टू स्टेटमेंट आते हैं हमारे। The sequential control statement are go to which goes to specified statement and null which touch nothing. तो सिक्वेंशियल कंट्रोल स्टेटमेंट के अंतर्गत हमारे कौन से आ जाते हैं, go to statement. Next topic है हमारा प्रोसीजर्स। ये प्रोसीजर क्या होते हैं एसक्यूएल के अंतर्गत? तो प्रोसीजर एक स्टोर्ड प्रोग्राम होता है जिसमें से हम पैरामीटर पास कर सकते हैं। तो प्रोसीजर क्या होता है, हमारा एक स्टोर्ड प्रोग्राम होता है जो कि स्टोर हो चुका है। तो स्टोर्ड प्रोग्राम होता है जिसमें हम पैरामीटर पास कर सकते हैं। तो ये है हमारा प्रोसीजर। प्रोसीजर जो होता है फंक्शन की तरह ही कार्य करता है, परंतु फंक्शन में रिटर्न वैल्यू पहले से निर्धारित होती है, जबकि प्रोसीजर में ऐसा नहीं किया जाता। अगर आप अगर आप फंक्शन बनाए होंगे सी लैंग्वेज में तो हम फंक्शन नाम से पहले से परिचित होंगे, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि प्रोसीजर फंक्शन की तरह ही कार्य करता है, परंतु फंक्शन में रिटर्न वैल्यू पहले से निर्धारित की जाती है, जबकि प्रोसीजर में ऐसा नहीं किया जाता। फंक्शन को कॉल करना तथा प्रोसीजर को कॉल करना अलग-अलग विधियां हैं। फंक्शन कॉल करते समय उसकी वैल्यू या तो किसी वेरिएबल में ली जाती है या आउटपुट में प्रिंट कराई जाती है, जबकि प्रोसीजर को डायरेक्ट कॉल किया जाता है तथा आवश्यक पैरामीटर पास कर दिया जाता है। मतलब है तो ये प्रोसीजर हमारा फंक्शन की तरह ही, लेकिन कुछ इसमें मेजर डिफरेंसेस हैं, वो आपको यहाँ से ध्यान में रखना है कि फंक्शन में क्या होता है और प्रोसीजर में क्या होता है। आपसे ये डिफरेंस भी पूछा जा सकता है, प्रोसीजर एंड फंक्शन में डिफरेंस बताओ। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है और एग्जाम में आपको लिख के आ जाना है अगर पूछा जाता है तो। नेक्स्ट इसी में है कि प्रोसीजर भी फंक्शन की तरह ओरेकल database में स्टोर रहते हैं, जिसे आवश्यकता के अनुसार यूजर कॉल कर सकता है। तो ये कहाँ स्टोर रहते हैं, ओरेकल database में स्टोर रहते हैं हमारे क्या प्रोसीजर। अब कुछ पैरामीटर्स के टाइप्स भी हैं इसके अंतर्गत, तो वही है कि types of parameters in P L S Q L procedure. अब पी एल एस क्यू एल जो प्रोसीजर हम पढ़ रहे हैं इसके अंतर्गत पैरामीटर के कुछ टाइप्स भी हैं, उन्हें हम समझ लेते हैं। अगर पहले टाइप की बात करें तो पहला टाइप है हमारा in, I N. In parameter procedure को एक वैल्यू पास करने देता है। यह एक रीड ओनली पैरामीटर है। प्रोसीजर के अंदर इन पैरामीटर कांस्टेंट की तरह कार्य करता है। ये था हमारा इन पैरामीटर के बारे में। अब आउट की बात करें तो एक आउट पैरामीटर कॉलिंग प्रोग्राम को वैल्यू रिटर्न करता है। प्रोसीजर के अंदर आउट पैरामीटर वेरिएबल की तरह कार्य करता है। तो ये जब भी होता है प्रोसीजर के जो हमारा आउट है वो क्या होता है, प्रोसीजर के अंदर आउट पैरामीटर वेरिएबल की तरह कार्य करता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि इन और आउट क्या है हमारे पैरामीटर्स हैं किसके, प्रोसीजर के।
तो इन का कुछ अपना अलग मीनिंग है और आउट का कुछ अपना अलग मीनिंग है, तो इसे आपको ध्यान में रखना है, है ना। तो हमारा इन आउट, अब दोनों का इन और आउट दोनों एक साथ ही आ गए हैं हमारे थर्ड वाले पैरामीटर में। तो इन आउट के अंतर्गत क्या होता है कि इन आउट पैरामीटर प्रोसीजर को एक इनिशियल वैल्यू पास करता है और कॉलर को एक अपडेट वैल्यू रिटर्न करता है। तो ये था हमारा इन आउट का यूज। इससे पहले हमने इन और आउट अलग अलग थे, इसमें इन और आउट दोनों साथ में। तो हमारे तीन पैरामीटर हो गए, पहला कौन सा था इन, दूसरा आउट और तीसरा है इन आउट। किसके पैरामीटर हैं ये? प्रोसीजर के पैरामीटर्स हैं। तो आपके बारे में अगर आपसे पूछा जाता है कि प्रोसीजर्स क्या होते हैं तो प्रोसीजर के बारे में बताना है आपको कि ये क्या होता है और इसके क्या टाइप हैं, कितने टाइप का ये प्रोसीजर होता है और उनके बारे में उन्हें भी डिफाइन कर देना है। नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक हमारा आ जाता है ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन जैसे ही नाम आता है तो उससे हमें तुरंत माइंड में ख्याल आ जाता होगा कि ट्रांजैक्शन कहाँ से, जैसे बैंक का कुछ ट्रांजैक्शन होता है, हम एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में कुछ पैसा सेंड करते हैं तो एक तरह से ट्रांजैक्शन कर रहे हैं। आजकल तो सब कुछ मोबाइल से हो जा रहा है कि हम मोबाइल से अपने एंड्रॉयड फ़ोन से ही एक स्थान से दूसरे जगह पर ट्रांजैक्शन कर दे रहे हैं दूसरे अकाउंट नंबर पे। तो ट्रांजैक्शन हमारे लिए कोई नई बात नहीं है, इस नाम से हम लोग पहले से परिचित हैं। अब इसके अंतर्गत और क्या-क्या होता है, कैसे ट्रांजैक्शन होता है, वो समझना है हमें, ठीक है। चलिए समझ लेते हैं। तो ट्रांजैक्शन ऑपरेशंस का समूह होता है जो कि केवल एक लॉजिकल ऑपरेशन की तरह ट्रीट होता है। ये था ट्रांजैक्शन। उदाहरण के लिए जब हम अपने बैंक अकाउंट से पैसे निकालते हैं या बैंक अकाउंट में पैसे जमा करवाते हैं तो ये क्या होता है, एक तरह का ट्रांजैक्शन ही होता है। अब इसके अंतर्गत कुछ प्रॉपर्टीज हैं जिन्हें हम शॉर्ट में बोलते हैं एसिड प्रॉपर्टीज। ट्रांजैक्शन की चार प्रॉपर्टीज होती हैं जिसे हम एसिड प्रॉपर्टीज बोलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका इस चैप्टर का एसिड प्रॉपर्टीज, जो कि किसके अंतर्गत आता है, ट्रांजैक्शन के अंतर्गत। अब एसिड का अपना एक फुल फॉर्म है, जैसे ए का मीन्स क्या है एटॉमिसिटी, सी का मीन्स क्या है कंसिस्टेंसी, आई का आइसोलेशन और डी का ड्यूरेबिलिटी। तो इनका अपना एक मतलब है एसिड का। इस टॉपिक को पढ़ के जाना ही जाना है आपको एग्जाम में, जो एसिड प्रॉपर्टीज किसके अंतर्गत आएगा, ट्रांजैक्शन के अंतर्गत। इसे पढ़ के जाना ही जाना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो एटॉमिसिटी के अंतर्गत क्या होता है कि जब ट्रांजैक्शन एक ही स्टेप में कंप्लीट हो जाता है, कोई भी हम ट्रांजैक्शन करते हैं तो वो एक ही स्टेप में कंप्लीट हो जाता है, तब ट्रांजैक्शन एटॉमिक होता है। कंसिस्टेंसी की अगर बात करें तो जब ट्रांजैक्शन होता है तो database एक स्टेट से दूसरे स्टेट में कंसिस्टेंस होता है। कंसिस्टेंस मतलब ऐसा होता है कंसिस्टेंसी रखो, तो इसमें के अंतर्गत क्या होता है, जब ट्रांजैक्शन होता है तो database एक स्टेट से दूसरे स्टेट में दूसरे स्टेट में कंसिस्टेंस होता है। अब थर्ड है हमारा आइसोलेशन की अगर बात करें तो आइसोलेशन के अंतर्गत क्या होता है कि जब दो या उससे अधिक ट्रांजैक्शन एक साथ एग्जीक्यूट होते हैं, मतलब जो दो या दो से अधिक ट्रांजैक्शन जब एक साथ एग्जीक्यूट होते हैं तो एक ट्रांजैक्शन दूसरे ट्रांजैक्शन को प्रभावित नहीं करता। तो ये होता है आइसोलेशन के अंतर्गत। ड्यूरेबिलिटी के अंतर्गत क्या होता है कि जब एक ट्रांजैक्शन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है तो जो परिवर्तन होते हैं वह परमानेंटली सिस्टम में रहते हैं, अर्थात ट्रांजैक्शन ड्यूरेबल होना चाहिए। तो इस तरह से आपको एसिड प्रॉपर्टीज़ को डिफाइन कर देना है अपने एग्जाम में। नेक्स्ट हमारा आ जाता है कि ट्रांजैक्शन के प्रकार कितने हैं, कौन-कौन से इसके प्रकार हैं, टाइप्स ऑफ ट्रांजैक्शन। तो ट्रांजैक्शन दो प्रकार के होते हैं, पहला है इम्प्लिसिट ट्रांजैक्शन और दूसरा है एक्सप्लिसिट ट्रांजैक्शन। इम्प्लिसिट ट्रांजैक्शन के बारे में बात करें तो इसमें क्या होता है कि इम्प्लिसिट ट्रांजैक्शन में एसक्यूएल database इंजन एक नए ट्रांजैक्शन को शुरू कर देता है जब वर्तमान यानी कि प्रेजेंट ट्रांजैक्शन कमिटेड या रोल बैक होता है। अब इम्प्लिसिट ट्रांजैक्शन को ऑन या ऑफ करने के लिए इस स्टेटमेंट का प्रयोग किया जाता है। कौन से स्टेटमेंट का? जो आपको नीचे दिख रहा होगा ग्रीन कलर में, set implicit underscore transaction on या फिर ऑफ। तो अगर हमें कुछ क्या करना है, ऑन ऑफ करना है इम्प्लिसिट ट्रांजैक्शन को, तो इस स्टेट, स्टेटमेंट का यूज करते हैं ऑन या ऑफ करने के लिए। तो ये आपको ध्यान में रखना है किसके अंतर्गत, इम्प्लिसिट ट्रांजैक्शन के अंतर्गत। प्रत्येक ट्रांजैक्शन को एंड करने के लिए कमिट ट्रांजैक्शन या रोल बैक ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट का प्रयोग किया जाता है। हम इन्हें रोल, रोल बैक ट्रांजैक्शन क्या होता है, कमिट ट्रांजैक्शन क्या होता है, आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब आ जाता है हमारा एक्सप्लिसिट ट्रांजैक्शन। इसके अंतर्गत क्या होता है कि एक एक्सप्लिसिट ट्रांजैक्शन में दोनों स्टार्टिंग तथा एंडिंग ट्रांजैक्शन को स्पष्ट रूप से डिफाइन किया जाता है। मतलब जो भी फर्स्ट में ट्रांजैक्शन हुआ स्टार्टिंग और लास्ट वाले ट्रांजैक्शन को स्पष्ट रूप से डिफाइन किया जाता है किसके अंतर्गत, एक्सप्लिसिट ट्रांजैक्शन के अंतर्गत। एक्सप्लिसिट ट्रांजैक्शन को शुरू करने के लिए बिगिन ट्रांजैक्शन का प्रयोग करते हैं तथा ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए कमिट ट्रांजैक्शन या रोल बैक ट्रांजैक्शन का प्रयोग करते हैं। तो ये आपका रोल बैक ट्रांजैक्शन क्या होता है और कमिट ट्रांजैक्शन क्या होता है, तो इनका मीनिंग क्या होता है। एक्सप्लिसिट ट्रांजैक्शन को शुरू करने के लिए बिगिन ट्रांजैक्शन का प्रयोग करते हैं तथा ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए हम कमिट ट्रांजैक्शन या रोल बैक ट्रांजैक्शन का प्रयोग करते हैं। तो ये था इन सब का मीनिंग कि रोल बैक का यूज कहाँ पे किया जाता है, कमिट ट्रांजैक्शन का यूज कहाँ पे किया जाता है। तो किसे करने के लिए, ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए इन सब का हम यूज करते हैं, रोल बैक ट्रांजैक्शन और कमिट ट्रांजैक्शन का। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इम्प्लिसिट और एक्सप्लिसिट में अगर एक लाइन में बात करें तो, तो इम्प्लिसिट तथा एक्सप्लिसिट में मेन डिफरेंस यह है कि इम्प्लिसिट ट्रांजैक्शन ऑटोमेटिक होता है तथा एक्सप्लिसिट ट्रांजैक्शन यूजर डिफाइन होता है। अगर कोई आपसे डिफरेंस पूछ लेता है कि इम्प्लिसिट तथा एक्सप्लिसिट में क्या डिफरेंस है ये बताओ, तो आपके केवल यही लाइन बतानी है कि इम्प्लिसिट ट्रांजैक्शन ऑटोमेटिक होता है तथा एक्सप्लिसिट ट्रांजैक्शन यूजर डिफाइन होता है। ये था हमारा ट्रांजैक्शन के टाइप, इम्प्लिसिट और एक्सप्लिसिट। तो नेक्स्ट है हमारा P L S Q L triggers.
ट्रिगर्स, जैसे ट्रिगर्स नाम आता होगा तो हमारे पास एक ही माइंड में ख्याल आता है, जो है बंदूक, उसका ट्रिगर प्रेस कर देंगे तो गोली चल जाएगी, बंदूक चल जाएगी। तो यहाँ पे भी जो वहाँ पे प्रेस करने पे बंदूक चलती थी, लेकिन यहाँ पे स्वयं एग्जीक्यूट होता है हमारा ट्रिगर्स। तो चलिए समझ लेते हैं ट्रिगर्स क्या होता है कि ट्रिगर स्टोर्ड प्रोग्राम्स होते हैं। जब कभी टेबल में कोई एक्शन जैसे इंसर्शन, डिलीशन, अपडेशन किया जाता है तो ट्रिगर्स अपने आप स्वयं एग्जीक्यूट हो जाते हैं। अब मान लो कि कोई टेबल बनी हुई है, उसमें कुछ ना कुछ डाटा रखा गया है स्टूडेंट का। तो कोई एक स्टूडेंट है जिसका कुछ अपना आईडी है, आईडी मतलब फर्स्ट, फर्स्ट रोल नंबर मान लो कुछ उसका हो गया, उसका कुछ नाम होगा, डेट ऑफ बर्थ होगी, फादर्स नेम होगा, मदर्स नेम होगा, कुछ भी होगा। तो इसमें मान लो कुछ अपडेट करेंगे या फिर इसके जगह में कोई और डाटा इंसर्ट करेंगे या फिर इसे डिलीट करेंगे, तो अपने आप हमारा जो ट्रिगर होगा अपने आप स्वयं एग्जीक्यूट हो जाएगा। ठीक है, ये था हमारा ट्रिगर्स का मतलब। अब ट्रिगर को कॉल या इन्वोक नहीं किया जा सकता, क्योंकि जब भी किसी DML statement, data manipulation statement, अगर डीएमएल के बारे में आप लोग नहीं जानते हैं तो इससे पहले वाली वीडियो आप लोग देख लेंगे, तो वहाँ पर डीएमएल के बारे में डिटेल में समझाया गया है। तो ट्रिगर्स को कॉल या इन्वोक नहीं किया जा सकता, क्योंकि जब भी किसी डीएमएल स्टेटमेंट को परफॉर्म किया जाता है तो ट्रिगर अपने आप एग्जीक्यूट हो जाता है। तो ये था हमारा ट्रिगर्स के बारे में। अब इसका कुछ फिगर है, फिगर के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं हम लोग। तो चलिए फिगर देख लेते हैं इसका। अगर आपके एग्जाम में आपसे पूछा जाता है ट्रिगर्स क्या होते हैं, तो ट्रिगर्स के बारे में आपको लिखना है कि जब भी कुछ जो भी जब भी हम किसी टेबल में कुछ ना कुछ इंसर्शन, डिलीशन, अपडेशन कुछ भी करते हैं तो वहाँ पर ट्रिगर स्वयं ही एग्जीक्यूट हो जाते हैं। ये एक स्टोर्ड प्रोग्राम होता है ट्रिगर्स। ठीक है, तो आपको ट्रिगर्स के बारे में बताना है और उसको कुछ इस तरह से फिगर बना देना है। फिगर में क्या है, कुछ एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन में क्या होता है कि जो भी हमारा अपडेट करेंगे जिस भी रो पे, या फिर इंसर्ट करेंगे कोई ना कोई नया रो, या फिर डिलीट करेंगे, ठीक है, कोई ना कोई रो से कुछ ना कुछ एलिमेंट। तो ऐसा कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे किसके अंतर्गत, जो database के अंतर्गत जो हमारा टेबल बना हुआ है, टेबल टी नाम का, उस टेबल के अंतर्गत कुछ ना कुछ हम क्या करेंगे, अपडेट करेंगे या इंसर्ट करेंगे या फिर डिलीट करेंगे। अगर ऐसा कुछ करते हैं तो अपडेट के लिए अपडेट ट्रिगर, अगर इंसर्ट करते हैं तो इंसर्ट ट्रिगर, और डिलीट के लिए डिलीट ट्रिगर अपने आप स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये था इसका ट्रिगर का फिगर। तो आपको एप्लीकेशन का एक बॉक्स बनाना है और database का बॉक्स बनाना है। एप्लीकेशन के अंतर्गत अपडेट, इंसर्ट और डिलीट लिख देना है, और database के अंतर्गत क्या करना है, एक टेबल क्रिएट करनी है और टेबल के साथ साथ ये ट्रिगर के बॉक्स क्रिएट कर देने हैं, ये डिजाइन कर देना है। इस तरह से आपका ट्रिगर कंप्लीट हो जाएगा। अब ट्रिगर्स के कुछ ना कुछ अपने टाइप्स हैं जिन्हें बोलते हैं रो लेवल ट्रिगर्स और दूसरा है स्टेटमेंट लेवल ट्रिगर्स। तो रो लेवल ट्रिगर्स की अगर बात करें तो जब प्रत्येक रो में अपडेट, डिलीशन तथा इंसर्शन होता है तब रो लेवल ट्रिगर घटित होता है। मतलब अगर कोई हमारी टेबल है, हम उसके रो पे अपडेट करेंगे या डिलीशन करेंगे, डिलीट करेंगे या फिर इंसर्ट करेंगे कोई नई रो, तो वहाँ पे क्या होगा, रो लेवल ट्रिगर होगा।
अब स्टेटमेंट लेवल ट्रिगर की बात करें तो कोई भी एसक्यूएल स्टेटमेंट जब एग्जीक्यूट होता है तब स्टेटमेंट लेवल ट्रिगर घटित होता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है ट्रिगर के अंतर्गत ट्रिगर क्या होता है, ट्रिगर का कुछ फिगर आपको शो ऑफ कर देना है और ट्रिगर के टाइप बता देना है। तो रो लेवल ट्रिगर और स्टेटमेंट लेवल ट्रिगर ट्रिगर्स के टाइप्स हैं। नेक्स्ट हमारा आ जाता है कर्सर। कर्सर हमारा वो वाला कर्सर नहीं है जो हम लैपटॉप में ऐसे घुमाते हैं, पॉइंटर जिसे बोलते हैं कर्सर। ये कुछ कर्सर अपने database का कुछ अपना एक अलग टॉपिक है, लेकिन कुछ उसी से मिलता जुलता नाम है इसका। तो एसक्यूएल स्टेटमेंट को प्रोसेस करने के लिए ओरेकल एक मेमोरी एरिया क्रिएट करता है जिसे कॉन्टेक्स्ट एरिया भी कहा जाता है। मतलब जो भी हमारा एसक्यूएल स्टेटमेंट को प्रोसेस करने के लिए कुछ मेमोरी लगेगी तो ओरेकल क्या करता है, एक मेमोरी एरिया क्रिएट कर देता है जिसे हम कॉन्टेक्स्ट एरिया भी कहा जाता है या जिसे हम कॉन्टेक्स्ट एरिया भी कहते हैं। कर्सर इस मेमोरी एरिया के लिए पॉइंटर होता है। तो जो भी हमारा ये मेमोरी है इसका कुछ एरिया होगा, तो उस मेमोरी एरिया के लिए जो हमारा कर्सर क्या होता है, पॉइंटर होता है। और कर्सर के द्वारा इस मेमोरी एरिया को नियंत्रित किया जाता है। जैसे कि हम अपने लैपटॉप में कोई पॉइंटर, जब हम कर्सर इधर उधर मूव करते हैं तो सारा काम जो होता है वो कर्सर के थ्रू ही करते हैं कि कुछ कोई फाइल को ओपन करना या क्लोज करना, क्रॉस करना, मिनिमाइज करना, तो सारा काम क्या होता है कर्सर के द्वारा ही करते हैं उस पर्टिकुलर एरिया पे अपने डिस्प्ले के अंतर्गत। तो वही चीज़ इसमें इसके अंतर्गत कुछ बताया जा रहा है कि इसमें एसक्यूएल के अंतर्गत क्या होता है कि कर्सर इस मेमोरी मेमोरी एरिया के लिए पॉइंटर होता है और कर्सर के द्वारा इस मेमोरी एरिया को नियंत्रित किया जाता है। कौन सा? तो जो हमारे कॉन्टेक्स्ट एरिया को कवर करेगा, नियंत्रित करेगा, तो हमारे क्या कहलाएगा, कर्सर कहलाएगा। तो कर्सर का साइज उसके डेटा के अनुसार फ्लेक्सिबल होता है। ओरेकल कर्सर को ओपन करने के लिए मेन मेमोरी में कुछ स्पेस प्रीडिफाइंड रखता है, इसलिए कर्सर की साइज लिमिटेड होती है। जब भी कोई क्वेरी रन होती है तो कर्सर कार्य करता है। क्वेरी का मतलब क्या होता है, कुछ ना कुछ अपनी एक कमांड है। मान लो कि इंसर्ट करने के लिए कोई भी डाटा हमें टेबल में इंसर्ट करना है तो उसकी अपनी एक अलग कमांड है, और डिलीट करना है तो कोई अपनी अलग कमांड है, अपडेट करना है तो उसके कुछ अलग कमांड है। तो ये हमारे क्या होती है, क्वेरी कहलाती है। अब हमारे पास कर्सर के भी दो टाइप होते हैं, कौन कौन से, इम्प्लिसिट कर्सर और दूसरा है एक्सप्लिसिट कर्सर। इम्प्लिसिट कर्सर के अंतर्गत क्या होता है कि जब भी एसक्यूएल स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होता है तो ओरेकल के द्वारा इम्प्लिसिट कर्सर को ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली क्रिएट कर दिया जाता है। और क्या होता है इसके अंतर्गत, प्रोग्रामर्स इम्प्लिसिट कर्सर तथा उसमें उपस्थित सूचना को नियंत्रित नहीं कर सकते। जो भी हमारे प्रोग्रामर्स या डिजाइनर जो भी प्रोग्रामिंग करते हैं वो क्या नहीं कर सकते हैं, इम्प्लिसिट कर्सर तथा उसमें उपस्थित सूचना को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं जो हमारे प्रोग्रामर होते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है। और एक्सप्लिसिट कर्सर के अंतर्गत क्या होता है कि एक्सप्लिसिट जो कर्सर होता है यूजर डिफाइन होता है।
एक्सप्लिसिट कर्सर के द्वारा हम मेमोरी एरिया में ज़्यादा नियंत्रण कर सकते हैं। तो ये था हमारा कर्सर के बारे में। कर्सर के बारे में अगर आपसे पूछा जाता है तो कर्सर के बारे में आपको लिखना है और कर्सर कितने टाइप के होता है इसे डिफाइन करना है। इस तरह से आपका ये वाला चैप्टर PL/SQL पूरे पूरी कंप्लीट होती है। इसमें और भी कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ना है, केवल यही जितना मैंने इस वीडियो में कवर कर दिया है इतना ही पढ़ के चले जाओगे तो मोर देन सफिशियंट है। इसमें ही आप अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं। लेकिन हाँ, इतना याद रहे एग्जाम टाइम में ऐसा ना हो कि भूल जाएं आप लोग, तो भूलना नहीं है, बस आपको ध्यान में रखना है। पूरी चीज़ पहले ध्यान से समझना है इस वीडियो को, और इनके कुछ नोट्स तो आपको pdf में मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। इस तरह से सारे वीडियो को जो भी डिस्क्रिप्शन में आप चेक करेंगे तो जो भी pdf हम यूज कर रहे हैं उसका लिंक मिल जाएगा और वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।